हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में हम लोग CTET JULY 2024 के लिए सामाजिक अध्ययन का टेस्ट पेपर लगाने वाले हैं। आज के इस क्लास में भी आपको टोटल 60 सवाल देखना है। आपको पता है 40 सवाल आपके सोशल साइंस और 20 रहता है पैडागॉजी से। आप लोगों से बस यही कहना चाहेंगे, जैसा कि आपको पहले से पता होगा कि सीटेट का जो रिजल्ट है लगभग 10% के आसपास बस होता है। पेपर टू की बात करें सामाजिक अध्ययन की, 10% यानी कि 100 में से बस 10 बच्चे ही 90 को क्रॉस कर पाते हैं। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि आप आज के इस क्लास में भी देखिएगा, समझिएगा। आपको यहाँ पर यानी कि ABC ACADEMY पर इस बात को समझाने की कोशिश कर रहे हैं थोड़ा सा कि आप जब सवाल को देखोगे ना, कूल माइंड से आपको हर सवाल को देखना है, सोचना है। और एग्जाम और इस एग्जाम में क्या फ़र्क होता है, माइंड तो वैसे हर जगह कूल रखना ही होता है, लेकिन इसमें एक छोटा सा शब्द अगर आप नहीं देखोगे ना, तो आपका समझिए कि आता हुआ सवाल गलत हो जाएगा। यहाँ पे शब्द का खेल चलता है इस वाले एग्जाम में, एक एक शब्द को पकड़ना होता है, चार के चारों ऑप्शन को पहले पढ़ना होता है, फिर आपको राइट आंसर चूज करना होता है। जब आप ए या बी या सी को पढ़ोगे ना तो लगेगा क्या यहीं पे जवाब मेरा सही मिल गया, लेकिन जब आप डी पे जाओगे तो आपको पता चलेगा कि डी वाला ऑप्शन में सबसे बेस्ट ऑप्शन, सबसे सही जो जवाब होना चाहिए वो दिया गया है। तो आपको सबसे पहले सारे सवालों को पढ़ना होता है। फिर से कहेंगे, अपने आप को जितना कूल होकर के सवाल को देखेंगे, समझेंगे, आपके लिए उतना ही फ़ायदेमंद रहने वाला है। जिस भी सवाल को आप देखिएगा, आप ना उसे काफ़ी ज़्यादा डीप माइंड से नहीं सोचिएगा। आपसे यह भी कहना चाहेंगे, आप जितना कूल होकर के देखेंगे, कहने का मतलब है डीप माइंड मतलब एक होता है ना कि रॉकेट साइंस नहीं लगाना है, बस देखिए और जो दिल कहे, जो लगे कि हाँ ये सटीक होना चाहिए, वो जवाब आप लगाओगे। निगेटिव मार्किंग तो इसमें है नहीं, इसलिए आपको कहा जा रहा है कि आपको समझना पड़ता है। आइए कुछ सवाल को देखते हैं, कुछ नहीं मतलब 60 सवाल को देखते हैं। पहला सवाल आपके लिए छोड़ रहे हैं, देखिए आप कितने अच्छे से कंफ्यूज यहाँ पर करोगे। BCE का तात्पर्य क्या होता है? बिफोर सीजर एरा, तो ये तो होगा नहीं, ये तो आपको अच्छे से पता होगा। बिफोर कंटेम्प्रेरी एरा, यह भी नहीं होगा, ये भी आपको पता होगा। अब देखिए बिफोर क्रिश्चियन एरा और बिफोर कॉमन एरा, इन दोनों में से आप क्या टिक करोगे? यही समझाने की कोशिश कर रहे थे कि कन्फ्यूजन क्या होता है, बिफोर क्रिश्चियन और कॉमन क्या होगा सही। अगर आपको जवाब पता हो तो आप इसका जवाब कमेंट करके बताइएगा। आइए 32 पर आते हैं। कह रहे हैं क्या कि हम यह आज कैसे जानते हैं कि पूरा पाषाण युग में भारत में शुतुरमुर्ग थे। आइए सारे ऑप्शन को पहले पढ़ते हैं और जहां सही होगा वहां देखेंगे। कह रहे क्या शुतुरमुर्गों पर मौखिक स्मृतियां हमारे पास दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय में अभिलेखित है, क्या ये सही है?
जवाब होगा नहीं। सेकेंड कह रहा है कि विदेशी यात्रियों के वृत्तांतों में इनका वर्णन हुआ है क्या? पूरा पाषाण काल में वृत्तांत विदेशी यात्रा के जो आन विदेशी आए थे क्या उनके बुक में है? जी नहीं। कह रहे क्या कि उस समय की कृतियों में इन पक्षियों का विविध लेख हमें मिलता है, ये भी गलत है। महाराष्ट्र के पटने पुरास्थल से शुतुरमुर्ग के अंडों के अवशेष मिले हैं। बिल्कुल आपने अगर एनसीईआरटी पढ़ा होगा, क्लियर शब्दों में ये लिखा गया है कि महाराष्ट्र के पटने पुरास्थल से शुतुरमुर्ग के अंडों के अवशेष मिले हैं। सही जवाब हो जाएगा। कह रहे हड़प्पा सभ्यता का पतन कैसे हुआ था? इन सब में से ऑप्शन आपको चुनना है, क्या ज़्यादा से ज़्यादा सही होगा देखते हैं। पहले ऐसा लगता है कि शासकों का नियंत्रण समाप्त हो गया। हाँ, क्या ये रीजन हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। सेकेंड कह रहा है कि हो सकता है कि जंगलों का विनाश हो गया हो, यह भी सही है। तीसरा क्या कह रहा है, सभ्यता के पूरे क्षेत्र में बाढ़ आ गई हो। नहीं, ऐसा संभव नहीं है, ठीक है, क्योंकि पूरे क्षेत्र में बाढ़ आ जाना ये संभव है? आप आज के आज समय में क्या क्या देखते हो, एक देश के सभी जगह पे जब एक साथ नहीं आते हैं, कुछ कुछ जगह पे आते हैं, तो वहाँ कैसे आएंगे? और वो भी एक निश्चित दायरा रहता है कहाँ पे बाढ़ आना होता है। संभवतः नदियाँ सूख गई थी। हाँ, हो सकता है कि नदियाँ सूख गई हो। ए, बी और डी सही जवाब है। ऑप्शन नंबर अगर थर्टी थ्री का देखें तो यहाँ पे आपको फोर टिक करना होता है। जो भी लोग पहली बार एग्जाम देंगे तो आप देखेंगे कितना गजब का कंफ्यूजिंग वाला ऑप्शन है, A C D, B C D, A B C और ए बी डी। ज़्यादा से ज़्यादा सवाल आपको इसी तरह का देखने को मिलता है, स्टेटमेंट वाला मिलता है। कह रहा है कि महायान बौद्ध धर्म के अंतर्गत जब महायान धर्म चल रहा था ना, तो क्या हुआ था? देखिए सबसे पहले आपको यहाँ बता दे रहे हैं, महा महायान बौद्ध धर्म के समय में क्या हुआ था ना कि पहली शताब्दी के आसपास का समय माना जाता है इस समय को, और इसमें ना बुद्ध की प्रतिमा वगैरह बनाना स्टार्ट हुआ था। किसमें? महायान में। तो कह रहा है कि बोधिसत्वों को नहीं स्वीकारा गया क्योंकि उन्हें अभी भी ज्ञान प्राप्ति करना बाकी था। नहीं, गलत है। मूर्तिकला के केंद्रों के रूप में मथुरा एवं तक्षशिला का पतन हुआ। नहीं, गलत है। मूर्तियों में बुद्ध की उपस्थिति सिर्फ कुछ संकेत के माध्यम से दर्शाई जाती थी। नहीं, महायान में ना बुद्ध की प्रतिमाएं बनाई जाने लगी थी। नंबर फोर सही जवाब है। क्या है क्या, देखिए जब आप यहाँ पे क्लास देख रहे हो ना तो सिक्सटी में सिक्सटी लाने का टारगेट है और वो कोशिश रहेगा कि आपको उतना बता दिया जाए। इसके अलावे जैसे आपका सीडीपी है, पेपर वन पेपर टू है, उन सब पे आप खुद से ज़रूर पकड़ बनाइएगा, नंबर वहाँ भी काफ़ी कम आता है, तो उसके बारे में आपको सोचना है। बाद बाकी साठ में साठ का टारगेट जो है काफ़ी आसानी से हो जाएगा। आप क्लास को बस सही से देखते रहिए। प्रीवियस ईयर जो पेपर होता है काफ़ी ज़्यादा रिपीट होता है, ये आपको अच्छे से पता होगा, ठीक है। कह रहे खिलजी और तुगलक वंश के अंतर्गत प्रशासन और समेकन के संदर्भ में सही क्या है?
बताइए, इन दोनों के समय में खिलजी और तुगलक वंश के अंतर्गत कह रहे प्रशासन और समीकरण के संदर्भ में सही क्या है? तो पहला क्या कह रहा है, दिल्ली से बंगाल जैसे सुदूर प्रांतों का नियंत्रण कठिन था। हाँ बिल्कुल सही है, खिलजी और तुगलक के समय में, ठीक है। क्या कह रहा है, अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद तुगलक गंगा के मैदानी भागों पर जोर जबरदस्ती अपना अधिकार लंबे समय तक रख पाए? नहीं। उपमहाद्वीप का बड़ा हिस्सा, काफ़ी बड़ा हिस्सा दिल्ली के सुल्तानों के अधिकार में रहा? नहीं। गंगा के मैदानी इलाकों के घने जंगलों वाले क्षेत्र को पहली बार बैठा गया, यह भी नहीं होगा। आप ना ये ध्यान रखिए, खिलजी और तुगलक वंश के अंतर्गत प्रशासन और समेकन के संदर्भ में सही क्या है? तो दिल्ली से बंगाल जैसे सुदूर प्रांतों का नियंत्रण कठिन था, ये सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए साथ ही साथ अगर आप एनसीईआरटी को पढ़ेंगे काफ़ी अच्छा रहेगा। बुक अगर हो तो ठीक है, नहीं तो ऑनलाइन आपको मिल ही जाएगा। ऑनलाइन मतलब पीडीएफ के रूप में सीबीएसई की वेबसाइट पे जाओगे, सीटेट की वेबसाइट पे जाओगे, आपको मिल जाएगा वहाँ से, तो आप ज़रूर पढ़ा करिएगा बुक को। कह रहा है क्या कि जनजातीय लोगों के इतिहास के पुनर्निर्माण में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? गलत पर ध्यान दें। पहला कह रहा है जनजातीय लोगों ने समृद्ध रीति रिवाजों और मौखिक परंपराओं का संरक्षण किया था। जी हाँ, जनजातीय लोगों ने समृद्ध रीति रिवाज था और मौखिक परंपरा था ना उनका, उनका वो क्या किए थे, संरक्षण किए थे, मतलब उसे बचा कर रखे थे, ठीक है। जनजातीय समाज अपनी विविध किस्म की ज़रूरतों के लिए एक दूसरे पर निर्भर रहते थे, बिल्कुल रहते थे। कह रहे समकालीन इतिहासकार और मुसाफिरों ने जनजातियों के बारे में बहुत कम जानकारी दी है। बिल्कुल, जनजाति के बारे में बहुत कम जानकारी मिलता है, यह भी सही है। एनसीईआरटी का हुबहू लाइन उठा करके दिया गया है। अधिकांश जनजाति समूहों ने लिखित दस्तावेज रखा। क्या रखा था? आपको लगता है जनजाति लोग रखे होंगे उस समय? नहीं रखे थे। ये कथन क्या है? गलत है, और गलत ही पूछा है। डी यहाँ पर राइट आंसर है। कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेजों ने किस प्रकार भारत पर अपने नियंत्रण को समेकित किया था, बताएं। तो कह रहा है कि भूमिहीनों और किसानों की रक्षा के लिए नीति बनाकर, क्या लगता है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेजों ने किस प्रकार भारत पर अपने नियंत्रण को किया था? भूमिहीन और किसान की रक्षा के लिए नीति बनाकर, जी नहीं। दूसरा कह रहा है तुष्टिकरण तथा संपत्ति अधिकार की सुरक्षा करके, नहीं। तीसरा कह रहा है ईस्ट इंडिया कंपनी के सारे अधिकार ब्रिटिश साम्राज्य के हाथ में सौंप कर ताकि भारतीय मामलों को ज़्यादा बेहतर ढंग से संभाला जा सके। हाँ, ये कथन सही है। अवध, बिहार, मध्य प्रधान, मध्य जो भारत है और दक्षिण भारत से ज़्यादा सिपाहियों की भर्ती की गई, भर्ती कर करके, तो यह भी ऐसा भी नहीं है, पता है ना।
दूसरे दूसरे जगह से, साउथ से, फिर आपका जो पंजाब साइड है वहाँ से लाए थे। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं है भूमिहीन, भूमिहीन के लिए नहीं, किसान की रक्षा के लिए थोड़ा बहुत मतलब होता है ना कि मलाई लगाना कहते हो, मक्खन लगाना, तो ऊपर ऊपर से थोड़ा बहुत वो किए थे अठारह सौ सत्तावन के बाद, लेकिन काफ़ी ज़्यादा हद तक सबसे जो बेस्ट ऑप्शन है वो तीसरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38 है, निम्नलिखित में से क्या प्रतिनिधि लोकतंत्र की विशेषता नहीं है? नंबर 38 कह रहा है क्या, निम्नलिखित में से क्या प्रतिनिधि लोकतंत्र की विशेषता नहीं है? और दोस्तों आप लोगों से यह भी कहना चाहेंगे, क्लास नंबर ये आप थर्ड देख रहे हो ABC ACADEMY पर, ठीक है। काफ़ी कुछ यहाँ पे बताना है, काफ़ी कुछ आप लोगों को समझाना है। आज के डेट में 26-27 मार्च के आसपास में तीसरा वीडियो आप मतलब ये वीडियो अपलोड हुआ है, पता नहीं आप किस डेट को देख रहे हो, तो थोड़ा सा दो चार दस दिन का समय बीतने दीजिए और ज़बरदस्त तरीके से डिस्कशन के साथ और ज़बरदस्त तरीके से आपको पूरा बताने का मतलब ज़बरदस्त बताने का कोशिश किया जाएगा, है ना। तीसरा ही वीडियो है तो थोड़ा सा होता है ना किस किस तरह से आप लोग और समझ सकते हो, और समझाने का तो बहुत तरीका पता है, लेकिन थोड़ा सा इंतज़ार करना। और जो भी लोग 26, 27, 28, 29, 30 मार्च के बाद अप्रैल, मई, जून या फिर जुलाई से पहले देख रहे हैं, तो आपके लिए तो अभी जो क्लास अपलोड हो रहा होगा आप उसे ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर क्या है, निम्नलिखित में से क्या प्रतिनिधि लोकतंत्र की विशेषता नहीं है, बताइए क्या नहीं है? जनता की निर्णय निर्माण की प्रक्रिया में प्रत्यक्ष सहभागिता, बताइए दोस्तों क्या यह सही है? निम्नलिखित में से प्रतिनिधि लोकतंत्र की जब बात हम लोग कर रहे हैं, प्रतिनिधि मतलब हम लोग जो प्रतिनिधि चुन कर भेजते हैं, तो निर्णय निर्माण की प्रक्रिया में प्रत्यक्ष सहभागिता कौन होते हैं, निर्णय कौन लेते हैं, जिनको हम लोग भेजते हैं ना प्रतिनिधि। तो ये प्रतिनिधि लोकतंत्र में विशेषता हम लोग नहीं करते हैं, जनता के निर्णय निर्माण में नहीं होता है। जनता को मतदान का अधिकार हाँ होता है, मतदान द्वारा प्रतिनिधि का चुनाव बिल्कुल हम लोग करते हैं। और आपका प्रतिनिधि के हाथ में निर्णय निर्माण की प्रक्रिया, हाँ प्रतिनिधियों के हाथ में निर्णय निर्माण की प्रक्रिया हम लोग दे देते हैं, सही है। भारत के किस क्षेत्र को छोटा तिब्बत कहा जाता है, ये तो आपको पता होगा, याद कर लीजिएगा, बहुत बार पूछा गया है। लद्दाख को कहते हैं और लद्दाख एक केंद्र शासित प्रदेश है, आपको पता है। भारत में अपील प्रणाली या पौनवार्धिक प्रणाली किसे कहते हैं, बताइए। अपील प्रणाली कह रहा है राज्य कार्यपालिका का प्रमुख का सर्वोच्च अपील अधिकारी के रूप में कार्यरत होने का प्रावधान है।
या फिर निचली अदालत, निचली जो न्यायालय है इसके आदेश के खिलाफ उच्च न्यायालय में अपील का प्रावधान है। अपीलीय प्रणाली पूछा है आपसे। तीसरा, न्यायिक सेवा में आवेदन का प्रावधान करना होता है, किसमें? न्यायिक सेवा में। या फिर न्यायालय के आदेश के खिलाफ संसद में अपील का प्रावधान है। आशा है कि आपको आपका आंसर मिल गया होगा, है ना, कुछ ज़्यादा सोचना नहीं है। निचली न्यायालय के आदेश के खिलाफ उच्च न्यायालय में अपील करने का प्रावधान यह है ना, तो यही ना होगा सही जवाब, ऑप्शन नंबर सेकेंड हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा प्रायद्वीपीय पठार का लक्षण नहीं है? देखिए कह रहा है कि यहाँ कोयला एवं लौह अयस्क जैसे खनिजों की प्रचुरता है। इसमें कह रहा है प्रायद्वीपीय पठार में लक्षण पूछा है नहीं है। सेकंड कह रहा है इस पठार पर पश्चिम की ओर बहने वाली महानदी और कृष्णा नदियाँ मौजूद हैं। तीसरा कह रहा है कि यह उत्तरी मैदानों के दक्षिण में स्थित है या फिर इसके उत्तर पश्चिम में अरावली पर्वत श्रृंखला है। टाइम कुछ सेकंड का आपको दे रहे हैं, बताइए क्या होगा सही जवाब। क्या कह रहा है आपका दिमाग, क्या होना चाहिए सही? कौन सा प्रायद्वीपीय पठार का लक्षण नहीं है? देखिए लक्षण नहीं है पूछा ना, इस पठार पर पश्चिम की ओर बहने वाली महानदी और कृष्णा नदियां मौजूद है ना, गलत है। यहाँ पर कोयला एवं लौह अयस्क जैसे खनिजों की प्रचुरता है, बिल्कुल है। यह उत्तरी मैदानों के दक्षिण में स्थित है, बिल्कुल है। इसके उत्तर पश्चिम में अरावली श्रृंखला स्थित है, बिल्कुल सही है। अगर आपसे एग्जाम में यह सवाल पूछा जाएगा ना, फिर से सेम टू सेम हूबहू सवाल रहेगा यही, एक भी शब्द चेंज नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि नहीं को हटा दिया जाएगा, इतना तक नहीं होता है। तो ये ध्यान रखिएगा, सवाल को आप रट लेंगे अच्छा रहेगा। जहाँ भी लगे कि दिक्कत हो रहा है उसे रट लीजिए बस, यकीन करिए भरोसा पर ही पूरा दुनिया चलता है, ये आपको पता होगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन अफ्रीका के बारे में सही है? चलिए देखते हैं। गोबी मरुस्थल इस महाद्वीप में स्थित है, अफ्रीका में है क्या? सेकेंड, इसके पश्चिम में यूराल पर्वत है जो इसे एशिया से अलग करता है। अफ्रीका का बहुत बड़ा भाग दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। चौथा कह रहा है यह एक ऐसा महाद्वीप है जिससे होकर कर्क, विषुवत तथा मकर रेखाएं गुजरती है। बताइए क्या होगा सही? आशा है कि आपको आपका जवाब मिल गया होगा। अफ्रीका के बारे में अगर पूछे तो अफ्रीका एक ऐसा महाद्वीप है जिससे होकर कर्क, विषुवत और मकर रेखा गुजरती है।
एशिया के बाद विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप यही है, ध्यान रखिएगा। कहने का मतलब है कि क्षेत्रफल और जनसंख्या के मामले में अफ्रीका महाद्वीप का स्थान क्या है? सेकेंड है। यहाँ से कर्क, विषुवत और मकर रेखा गुजरती है। भारत के दक्षिणी भागों विशेषकर तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में शरद ऋतु में वर्षा होती है, क्योंकि क्योंकि कह रहा है पवन बंगाल की खाड़ी से अरब सागर की तरफ बहती है। दूसरा कह रहा है पवन स्थल भागों से लौटकर अरब सागर की ओर बहती है। तीसरा कह रहा है पवन स्थल भागों से लौटकर बंगाल की खाड़ी की ओर बहती है। चौथा कह रहा है कि पवन अरब सागर से बंगाल की खाड़ी की ओर बहती है। कुछ कुछ सेकंड का जो कहिए कि ब्रेक ले रहे हैं ना, वो इसलिए ले रहे हैं ताकि आप समझ पाएँ, आप ही के लिए थोड़ा सा रुक जा रहे हैं ताकि आप माइंड में सेट कर पाओ क्या सही होगा। भारत के दक्षिणी भाग विशेषकर तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में कह रहा है कि शरद ऋतु में वर्षा होता है। क्यों होता है? क्योंकि ना पवन जो है ना बंगाल की खाड़ी से अरब सागर की तरफ बढ़ती है। ठीक है, भारत के दक्षिणी भाग विशेषकर तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के बारे में कहा जा रहा है कि शरद ऋतु में वर्षा होती है। क्यों? क्योंकि ना पवन जो है बंगाल की खाड़ी से अरब सागर की तरफ बहती है, इसीलिए ऐसा होता है। नंबर फर्स्ट सही जवाब है। निम्नलिखित में से कौन भ्रंशोत्त पर्वत है? बताइए। देखिए ऑप्शन यहाँ पे ना वासजेस पर्वत को आप याद कर लोगे, भ्रंशोत्त पर्वत पूछे तो वासजेस जेस जो है ना पर्वत, ये क्या है? भ्रंशोत्त पर्वत होता है। ठीक है, पता है ये क्या होता है? देखिए जब चट्टान में जो भ्रंश की वजह से बीच का भाग जब नीचे धंसता है ना, इस तरह से चट्टान है, ये वाला पार्ट नीचे की ओर धंस गया, ऐसा बन जाए मान लीजिए, या फिर आप ऐसे कहो कुछ इस तरह से, ये जो पार्ट नीचे धंसा यहाँ वाला इस तरह से, इसी को आप क्या कहते हो मतलब, और बगल से जो ऊंचा ऊंचा उठने लगा ना ये वाला पार्ट, इसे ब्लॉक पर्वत कहते हैं। बीच में जो धंसा भाग होता है ये वाला, इसे क्या कहते हैं? इसे रिफ्ट घाट घाटी कहते हैं। जैसे में वासजेस जो आपका फ्रांस का हो गया, कहाँ पे है ये? अच्छा ये भी ध्यान रखिएगा, फ्रांस में है ये, ठीक है। फिर आपका जो ब्लॉक ब्लैक फॉरेस्ट है जर्मनी में, सॉल्ट रेंज है पाकिस्तान में, ये सब इसी का एग्जाम्पल है, ठीक है। चलिए नंबर 45, इस सवाल को तो शायद आप देखने के साथ ही उड़ा देंगे अब, क्योंकि पहले दो बार दोनों सेट में हम लोग बात कर चुके हैं। इस ये वाला सवाल ना फिर से कहिए एक तीसरा बार रिपीटेड है, तीन सेट अभी तक आप देखे हो और तीस तीनों में यह सवाल आया है, क्या पता अगले में भी आ जाए।
यहाँ पे डायरेक्ट बात करते हैं। कह रहा है पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है, सही बात है, क्योंकि चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर लगाने में लगभग सत्ताईस दिन लेता है और लगभग इतने ही समय में वह अपने अक्ष पर एक चक्कर भी पूरा करता है। कथन क्या है, दोनों सही है, ये तो हो गया, ठीक है। और व्याख्या भी कर ही दिया, तो ऑप्शन नंबर तीसरा सही है। कह रहा है क्या, कायांतरित शैल के बारे में दिए गए ए, बी और सी कथन पर विचार करके सही विकल्प को चुनिए। तो आइए देखते हैं। पहला कह रहा है कि आग्नेय और अवसादी शैल उच्च ताप ताप और दाब के प्रभाव में कायांतरित शैलों में परिवर्तित हो जाते हैं। हाँ सही है, आग्नेय और अवसादी शैल ना उच्च ताप और दाब के प्रभाव में कायांतरित शैल में परिवर्तित हो जाते हैं, सही बात है। सेकेंड, कायांतरित शैल उच्च ताप और दाब के प्रभाव में पिघलकर द्रवित मैग्मा बनाता है, ठीक है। संगमरमर एक कायांतरित शैल है, बिल्कुल सही है। कथन जो है तीनों सही है, ए आपको यहाँ पर टिक करना होगा। आइए फोर्टी सेवन पर, आकाश से सॉरी देखिए कह रहे हैं अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाला जो उल्का पिंड है वायुमंडल के किस परत पर आने पर जल जाता है? देखिए बहिर्मंडल, समताप, मध्य या फिर बाह्यमंडल, किसमें? ऑप्शन नंबर हो जाएगा फोर, बाह्यमंडल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है क्या कि ऋतु प्रवास जुड़ा हुआ है कहाँ से? तो एक छोटे घर के पौधे रखने के कृत्रिम अहाता से, एक ऐसे स्थान से जहाँ बस्ती विकसित होती है। तीसरा कह रहा है कि लोगों के आवागमन से या फिर घरों के पास पास जो बसावट होता है, यानी कि रहने का जो लोग रहते हैं वहाँ से, कहाँ से है? ऋतु प्रवास ना लोगों के आवागमन से संबंधित है, ठीक है। तीसरा यहाँ पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नंबर फोर्टी नाइन पर आइए। अस्थाई पवन के संबंध में कथन ए और बी पर विचार करके बताइए। अस्थाई पवन के बारे में पूछा है, क्या ये पवन वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती है? क्या पश्चिम से पूर्वी पवनें इनके उदाहरण हैं? बताइए। देखिए ये पवन वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती है, ठीक है। कौन सी पवन? अस्थाई, वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती है। पश्चिम और पूर्वी पवनें इनके उदाहरण हैं। दोनों कथन सत्य है, ये टिक करेंगे। कह रहे कि ब्राजील के कंपोज और वेनेजुएला के लानोज किसके उदाहरण हैं?
उष्णकटिबंधीय घास स्थल के, भूमध्य सागरीय वनस्पति के, शीतोष्ण कटिबंधीय घास स्थल के या टुंडा टुंड्रा प्रकार की वनस्पति के। तो ब्राजील का कंपोज और वेनेजुएला का जो लानोज है ना, उष्णकटिबंधीय घास स्थल है। क्या है ये दोनों? उष्णकटिबंधीय घास स्थल। जलवायु के संबंध में कथन ए और बी पर विचार करिए और सही विकल्प का चयन करिए। पहला कह रहा है जलवायु वायुमंडल में दिन प्रतिदिन होने वाला परिवर्तन है। दूसरा कह रहा है किसी स्थान की जलवायु सिर्फ उसकी ऊंचाई तथा उच्चावच पर निर्भर करती है। बिल्कुल, जलवायु वायुमंडल में दिन प्रतिदिन होने वाला परिवर्तन है और किसी स्थान की जलवायु उसकी ऊंचाई और उच्चावच पर निर्भर करती है। दोनों कथन सही है। कह रहे दिए गए लक्षणों ए और बी के आधार पर ऊर्जा स्रोत की पहचान करें। क्या कह रहा है कि यह एक परंपरागत गैस का, परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है और कह रहा है कि यह ऊर्जा स्रोत जब निर्मुक्त होती है, कह रहा है कि यह ऊर्जा स्रोत तब निर्मुक्त होती है जब अपरिष्कृत तेल को धरातल पर लाया जाता है। बताइए क्या होगा? नंबर फोर, प्राकृतिक गैस है वह। भारत का शोध संस्थान मैत्री के बारे में पूछ रहा है, कहाँ पर स्थित है? यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया या फिर अंटार्कटिका? एशिया सोचेंगे ना, अंटार्कटिका में है, ठीक है, याद रखिएगा अंटार्कटिका में आपको बताना होता है। 1989 में निर्माण हुआ था इसका। निम्नलिखित में से कौन सा कथन खनिज के संदर्भ में कह रहा है सही नहीं है? पहला कह रहा है कि ये विभिन्न प्रकार के भूवैज्ञानिक परिवेश में निर्मित होते हैं। क्या? खनिज ये अलग अलग प्रकार के भूवैज्ञानिक परिवेश में, बिल्कुल अलग अलग सिचुएशन में खनिज तैयार होता है। सभी खनिज कह रहा है कि अधात्विक होता है। क्या सभी खनिज अधात्विक होता है? नहीं, सभी खनिज ना अधात्विक नहीं होता है, ये कथन गलत है। कह रहा है कि ये प्राकृतिक रूप से प्राप्त होने वाले पदार्थ हैं। हाँ, खनिज प्राकृतिक रूप से मिलता है। इनका एक निश्चित रासायनिक संगठन होता है, यह भी सही है, बस दूसरा को छोड़ करके। चलिए यहाँ पे मिलाइए, क्या होगा सही? तो देखिए नर्मदा घाटी जो है ना, शिकार और संग्रह के लिए ये जाना जाता था, ठीक है, सभी को आप यहाँ पर देख लीजिए। नर्मदा घाटी किसके लिए, तो आखेट और संग्रह के लिए आप बताओगे, ठीक है। ए का हो गया सेकेंड। वज्जी, वज्जी क्या था, प्रारंभिक गणराज्य था ना, यानी कि आरंभिक गणतंत्र था ना, तो यहाँ पे बी का क्या हो गया, वन मिल गया, ठीक है। फिर आपका गारो हिल्स है, गारो हिल्स में क्या हुआ था याद है, आरंभिक कृषि हुआ था। सी का हो गया फाइव। गंगा घाटी, गंगा घाटी में याद है क्या हुआ था, लगभग पच्चीस सौ वर्ष पहले क्या हुआ था, नगर वगैरह स्थापित हुआ था। तो यहाँ पे डी के लिए आपको करना होगा तीसरा टिक। सिंधु और उसके सहायक नदी, तो प्रथम नगर यहीं पे था ना, था ना, तो यहाँ पे आपको टिक करना होगा ई के लिए फोर। अब आपको एक बात यहाँ पे बताते हैं और इस बात को आप रट लीजिए, रट लीजिए माथे में, फ़ायदेमंद रहेगा। जब भी इस तरह का सवाल आए ना, तो जो जिस भी जवाब, जो भी जवाब आपको पता हो ना, बस उसको आप देखिए। और सीटेट का यकीन मानिए पिछला काफ़ी जब से सीटेट स्टार्ट हुआ है सारे क्वेश्चंस को एनालिसिस करने के बाद आपको कह रहे हैं और हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह रहे हैं। और सब एग्जाम का नहीं कहेंगे, लेकिन सीटेट में एक से दो अगर आपको जवाब पता है तो आप सही से अपना आंसर टिक कर लोगे, हंसते खेलते टिक कर लोगे। जैसे देखिए ए का टू बी का वन यहाँ पे मिलाना, तो अगर यही ऑप्शन पहले देखते हैं, देखिएगा आपको बस एक ही या दो दिखेगा। देखिए ए का टू बी का वन है, यहाँ कहीं पे भी ए का टू है नहीं है, और कहीं पर होगा भी नहीं। ए का टू अगर पता चला आपको तो आप टिक कर लोगे आंसर। बी का वन अगर आप समझ गए, एक भी अगर आपसे मिल जाता है ना, तो समझिए कि आप हंसते खेलते मतलब कुछ सेकेंड में, पाँच से दस सेकेंड में टिक कर दोगे आप। सब पढ़ने का ज़रूरी ही नहीं है आपके लिए। और सारे क्वेश्चंस को एनालिसिस करने के बाद, यानी कि प्रीवियस ईयर को एनालिसिस करने के बाद ही ये बात आपको बता रहे हैं, और यकीन मानना होगा आपको इस बात का, यकीन मानना ही है, ठीक है। देखिए फिफ्टी सिक्स में कह रहा है कि भारतीय इतिहास के तिथि और काल के समसामयिक वाद विवाद के संदर्भ में दिए गए हैं। पढ़ना है, बताना है क्या सही होगा, देखते हैं। हिंदू मुस्लिम ब्रिटिश जैसी कालावधि उपयुक्त है क्योंकि शासकों का धर्म ही एकमात्र महत्वपूर्ण ऐतिहासिक परिवर्तन रहा है। कर देंगे ना गलत। हिंदू मुस्लिम ब्रिटिश जब विभाजन इस प्रकार का था, कह सकते हो आप, ठीक है। लंबी समयावधि में घटित होने वाली ऐतिहासिक प्रक्रियाओं को निश्चित तिथियों और काल विभाजन के अंतर्गत लाना समस्यात्मक है, बिल्कुल सही है, ठीक है। कोई भी टाइम फिक्स आप नहीं कर सकते हो। लंबी समयावधि में घटित होने वाली ऐतिहासिक प्रक्रियाओं को निश्चित तिथि और काल विभाजन के अंतर्गत लाना समस्यात्मक है, यह बात सही है। हिंदू मुस्लिम ब्रिटिश जैसी कालावधि उपयुक्त है, ये कथन कह रहे क्योंकि शासकों का धर्म ही एकमात्र महत्वपूर्ण ऐतिहासिक परिवर्तन रहा, ये गलत है और ये सही है। ऑप्शन नंबर आप ना 59 में सॉरी 56 में टू सेकेंड को टिक करोगे, ए गलत बी सही। कह रहा है क्या, नीचे दो कथन 19वीं शताब्दी के बारे में दिया गया है, ठीक है, और कह रहा है क्या कि लोकप्रिय जो भारतीय कला के संदर्भ में है। कह रहा है कई चित्रों में अपने आसपास के बदलावों का उपहास किया गया, अंग्रेजी भाषी लोगों के नए शौकों का मजाक और औरतों को घर से बाहर न निकलने की सलाह दी गई। बताइए, भारत 19वीं शताब्दी में नई लोकप्रिय भारतीय कला के संदर्भ में क्या ये कथन सही है और कारण क्या दिया है देखते हैं। कारण दिया है राष्ट्रवादी विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए और ब्रिटिश शासन के खिलाफ उद्वेलित करने के लिए छवियों का इस्तेमाल किया जाता था। बताइए क्या सही है? तो देखिए, कई चित्रों में अपने आसपास के बदलावों का उपहास किया गया, बिल्कुल किया गया था। अंग्रेजी भाषा लोगों के नए शौकों का मजाक और औरतों को घर से बाहर न निकलने की सलाह भी दी गई थी, बिल्कुल सही है। कारण में जो है ना, राष्ट्रवादी विचार को अभिव्यक्त करने और लोगों को ब्रिटिश शासन के खिलाफ उद्वेलित करने के लिए छवि का इस्तेमाल किया जाता था, बिल्कुल किया जाता था। एग्जाम्पल लिया जाता था, एग्जाम्पल पहले के समय से, ठीक है, तो वही आपका छवि हो गया, यह भी सही है। लेकिन ना कथन और कारण में ना, कारण और कथन में कहीं भी मेल मिलाप नहीं हो रहा है, उसमें कुछ और है, महिलाओं के बारे में है, पेंटिंग छवि के बारे में है, और यहाँ पे राष्ट्रवादी विचार को अभिव्यक्त करने और लोगों को ब्रिटिश शासन के खिलाफ उद्वेलित करने के लिए छवियों का इस्तेमाल किया जाता था, यह भी सही है, लेकिन दोनों बात सही नहीं मिल रहा है। तो 57 में ना 4 को यहाँ पर देखिए ठीक कर देंगे। क्या कह रहा है कि भारत में आरंभिक मानव पर समझ के लिए निम्नलिखित में से किस एक प्राथमिक स्रोत को किसी एक प्राकृतिक स्रोत माना, माना जा सकता है? पातशाहनामा चित्रकला, मध्य प्रदेश की शैल चित्रकला, कांगड़ा शैली की चित्रकला या फिर गिरनार का, गिरनार का शैल चित्रकला। आरंभिक मानव पर, आरंभिक मानव पर समझ बनाना है ना, कहाँ जाएंगे? मध्य प्रदेश, और वहाँ के शैल चित्र को हम लोग देखेंगे। सेकेंड बिल्कुल सही हो जाएगा। ब्रिटिश काल से पहले बच्चों को पढ़ाया जाता था, तो आपने अगर पढ़ा होगा इंडियन नेशनल मूवमेंट, उसी में आपको यहाँ पे मिल गया होगा देखने के लिए। सालों भर पढ़ाया जाता था, फसल की कटाई के समय को छोड़कर जब वे खेतों में काम करते थे। एक विद्यालय में लगभग 20 बच्चे थे, ये भी आप ध्यान रखिएगा। और कहा जाता है कि लगभग 1 लाख स्कूल था, तो 20 लाख कहा जाता है कि बच्चे उस वक्त में थे।
नीचे दिए गए ए और बी 18वीं और 19वीं शताब्दी में यूरोप में राष्ट्र राज्यों के उदय संदर्भ में है। क्या कह रहा है कि 18वीं शताब्दी तक यूरोप के लिए लोग स्वयं को राष्ट्र राज्य के रूप में देखते थे। नहीं, गलत है। प्रारंभिक 19वीं शताब्दी में लोगों को यह बोध कराया गया कि प्रत्येक भाषी समुदाय एक अलग राष्ट्र था। हाँ, ये सही है। याद रखिएगा, 18वीं शताब्दी तक यूरोप के लोग स्वयं को राष्ट्र राज्य के रूप में नहीं देखते थे और प्रारंभिक 19वीं शताब्दी में यानी कि 1800 के बाद का जैसे टाइम स्टार्ट होता है, लोगों को यह बोध कराया गया कि प्रत्येक भाषी समुदाय एक अलग राष्ट्र था। नहीं, ऐसा नहीं था। मतलब ये कह रहे हैं कि ये हाँ ऐसा था, तो आप ना सेकंड को टिक करोगे, ए गलत बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामाजिक विज्ञान शिक्षण में प्रोजेक्ट विधि कथन पर विचार करिए। तो देखते हैं, यह उपयोगितावादी दृष्टिकोण से प्रेरित है। सोचिए क्या यह है? हाँ, यह उपयोगितावादी दृष्टिकोण से प्रेरित है। यह शिक्षार्थियों को खोजी बनाता है। कौन? प्रोजेक्ट विधि। हाँ, यह भी सही है। यह दोनों तो सही है। 61 का। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। नेक्स्ट है, यह पूर्ण रूपेण एक शिक्षण नहीं, जब प्रोजेक्ट आप बच्चों को दे रहे हो तो शिक्षक पर आधारित कैसे होगा? यह स्वनिर्देशित क्रियाकलापों द्वारा अधिगम को मानती है। बताइए। नहीं, यह स्वनिर्देश क्रियाकलाप के द्वारा अधिगम को मानती है, यह भी गलत है। बस ए और बी सही है। नंबर थर्ड सही हो जाएगा 61 का। एक अन्वेषण को इच्छुक रचनात्मक दृष्टिकोण से एक सामाजिक विज्ञान के शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों को किस रूप में देखेगी? कह रहा है कि अन्वेषण मतलब हो गया आपका जैसे खोज करना, खोज करने वाले इच्छुक रचनात्मक दृष्टिकोण से एक सामाजिक विज्ञान के शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों को कैसे देखेंगी? कह रहा है सामाजिक प्रक्रियाओं में खोज करने को उत्सुक करके या फिर स्रोत के आधार पर कल्पनाशील करके, समस्याओं के समाधान के सुझावों की कोशिश करने कर, करने वाले के रूप में, या फिर विवादास्पद विवादास्पद मुद्दों को उच्चतर शिक्षा के स्तर पर चर्चा करने के लिए स्थगित करने से। बताइए क्या होगा? सारे ऑप्शन आपने देख लिए, बताइए क्या होगा। देखिए एक बात बताइए, विवादास्पद मुद्दों को उच्चतर शिक्षा के स्तर पर चर्चा करने के लिए स्थगित करने के लिए करोगे आप? नहीं, ये गलत दिया हुआ है। देखिए डी गलत है, डी गलत है तो ये ख़त्म, ये वाला ख़त्म। अब इन दोनों में देखते हैं, ठीक है, क्या सी पर आइए तो समस्याओं के समाधान के सुझाव की कोशिश करने वालों, क्या कल्पना करवाओगे आप, कोशिश करवाओगे बच्चों से? देखो इस तरह से मतलब हिंट करना है कि नहीं, अगर उनको प्रॉब्लम हो रहा है, हाँ करना है। समस्या के समाधान के सुझाव की कोशिश करने वालों के रूप में आप उसे नहीं देखोगे, नहीं करवाओगे तो कैसे काम चलेगा। सी सही है ना, तो सी को तो लेना ही पड़ेगा। सी यहाँ पर बस है, ए बी आ गया नंबर फोर। आइए अब देख लेते हैं एक बार। अन्वेषण को इच्छुक, इसके लिए आपको सामाजिक प्रक्रियाओं में खोज करने को उत्सुक करवाओगे, स्रोतों के आधार पर कल्पनाशील बनवाओगे, समस्याओं के समाधान के सुझावों की कोशिश करने वाले के रूप में आप देखोगे। तीनों सही है। सामाजिक विज्ञान के पाठ्यचर्या को अधिक समावेशी बनाने में निम्न में से कौन सहायक हो सकता है? देखते हैं। पाठ्यचर्या को जेंडर संबंधित मुद्दों से जोड़ना, बिल्कुल सामाजिक विज्ञान के पाठ्यचर्या को अधिक समावेशी बनाने के लिए ना आपको पाठ्यचर्या को जेंडर संबंधित मुद्दों से जोड़कर आप देखोगे, दिखवाओगे बच्चों को। कक्षा में एक रूप निर्देश और एक निश्चित शिक्षण शैली नहीं रखोगे, सब बच्चे सब तरह के होते हैं। विभिन्न स्रोतों को शामिल करना, आधिकारिक एवं निम्नीकरण प्रसंगों के, बताइए सी होगा सही? हाँ होगा। विभिन्न स्रोत को शामिल करोगे आप। ए और सी तो अपना आंसर मिल गया है। I F D को देखते हैं, वैसे ए और सी मिल गया तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे आ भी चुका है। ये देखिए डी में क्या है, एक परीक्षा पात्र सभी शिक्षार्थियों शिक्षार्थियों के लिए नहीं, यह भी गलत हो जाएगा, सबको एक पैमाने पर नहीं तौलना होता है। विद्यार्थियों को विवेचित विवेचनात्मक होना क्यों सीखना चाहिए? यह समझने के लिए कि मुद्दे उनके खुद की ज़िंदगी से कैसे जुड़ा हुआ है। बिल्कुल सही है। ये विद्यार्थियों को विवेचनात्मक होना क्यों सीखना चाहिए? क्योंकि वह उन्हें यह समझना होता है कि मुद्दे उनकी ज़िंदगी से कैसे जुड़े हुए हैं। एक रूप समशील दृष्टिकोण की कद्र करने के लिए एक रूप तो होगा नहीं। कमियों को इंगित करने के लिए एवं लगभग सभी चीज़ों पर दोषदर्शी होने के लिए, कमी दिखाते रहो दुनिया में सब जगह, सब चीज़ पे आरोप लगाते रहो, नहीं, ऐसा नहीं करना है बच्चों के साथ। समाज में यथास्थिति बनाए रखने के लिए नहीं, बदलना है बहुत कुछ। निम्नलिखित उदाहरणों में से विविधता को दर्शाने वाले उदाहरण का चयन करें। देखिए कह रहा है कि विविधता मतलब जो सबसे अलग लगे आपको। क्या कह रहा है कि रघु सुरेश को फुटबॉल की टीम में शामिल नहीं करना चाहता है क्योंकि वह एक समाज के एक खास समुदाय से आता है। तो देखिए विविधता को करना है ना, तो ये सही है क्योंकि मतलब कथन और कारण दोनों से मिलते जुलता होना चाहिए कुछ इस तरह का। कह रहा है कि रघु ना सुरेश को फुटबॉल की टीम में शामिल नहीं करना चाहता है क्योंकि वह एक खास समाज से आता है। ठीक है, ये तो चयन के रीजन नहीं हुआ, विविधता नहीं दर्शा रहा है, एक ही बात है।
परितोष को बांग्ला अच्छी लगती है, वहीं सुचिता हिंदी बोलती है। देखिए मिल गया ना अलग, परितोष को बांग्ला अच्छा लगता है, ठीक, और सुचिता को हिंदी, दोनों अलग बात है। इसे देखिए सही आंसर यही होगा अपना। सरोज को स्कूल जाने का मौका मिला जबकि निर्मला को स्कूल जाने का मौका नहीं मिला, दोनों एक ही बात है, एक को मिला एक को नहीं मिला। एलेन एक गरीब परिवार से वास्ता रखता था जबकि साइमन का परिवार बहुत अमीर था, तो यह भी नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर जो है ना, बांग्ला अच्छी लगती है, सुचिता हिंदी बोलती है, दोनों अलग है। नंबर सेकेंड सही जवाब है। एक स्कूल के एक सामाजिक विज्ञान के शैक्षणिक भ्रमण में जीरो, बोमडिला, नामदफा ये सभी राष्ट्रीय उद्यान, तवांग और लेसांग गांव को शामिल किया गया है। किस माध्यम से विद्यार्थियों को आप भ्रमण करने के लिए दो राज्य को इंगित करने को कहेंगे? बच्चे को अगर ले जाना है इन सब जगह पर तो कैसे लेके जाएंगे, किस किस राज्य से हम लोग गुजरेंगे? ये तो आपका मैप का अगर समझ है तो आपने समझ लिया होगा। अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर में, मणिपुर चाहिए, दो राज्य चाहिए, यहाँ पे जाना पड़ेगा। सामाजिक विज्ञान की समसामयिक समझ अध्यापकों को निम्नांकित सभी को करने को प्रोत्साहित करती है, केवल इसको छोड़कर, यानी कोई एक गलत है यहाँ पे। क्या कह रहा है, शिक्षार्थियों को दिए गए विषय वस्तु पर प्रश्न बनाने की क्षमता के लिए प्रशंसा करना तथा उन्हें अधिगम की जांच के लिए वैध स्वीकारना, बिल्कुल ठीक कर देंगे, सही है। शिक्षार्थियों को कक्षा में विकसित ज्ञान को मूर्त परिस्थितियों में उपयोग करने के लिए अवसर देना, एकदम अवसर देंगे। शिक्षार्थियों को दूसरे के स्थानीय अनुभव को पढ़ने तथा स्वयं के अनुभव को खोजने के लिए कहेंगे कहेंगे। प्रश्नों के समान उत्तर देने के लिए शिक्षार्थियों को प्रोत्साहन देना जिससे कि वे सभी बेहतर बन सके। शिक्षा प्रश्नों के समान उत्तर कैसे कोई दे सकता है? नहीं ना दे सकता है। अभी हम लोग देखिए आप क्या सोच रहे हैं, हम क्या बता रहे हैं, यहीं पर अंतर हो जा रहा है। नंबर फोर सही है। निम्नलिखित में से जेंडर रूढ़िवादिता का उदाहरण नहीं है। जेंडर मतलब मेल फीमेल कह सकते हो। और रूढ़िवाद का मतलब होता है पहले से जो धारणा बना हुआ है कि लड़का लड़का ये करता है, लड़की ये करती है, लड़का रो नहीं सकता है, लड़की रो सकती है, तो ये सब भी है। आइए देखते हैं। पहला कह रहा है कि हालांकि लड़के कक्षागत चर्चा में दबदबा बनाने का प्रयास करते हैं, लेकिन लड़कियों एवं लड़कों दोनों के सहभागिता को प्रोत्साहित किया जाता है। हाँ, ये बात सही है ना, लड़के कक्षागत चर्चा में दबदबा बनाने के प्रयास तो करते हैं, लेकिन लड़कियों एवं लड़का दोनों के सहभागिता को प्रोत्साहित किया जाना चाहिए ना, बिल्कुल चाहिए। तो ये जेंडर रूढ़िवादिता का उदाहरण नहीं होगा। लेकिन यहाँ देखिए, कक्षा में अनुशासन बनाए रखने कि लड़कों एवं लड़कियों को अलग अलग पंक्ति में आप बिठाओगे, वही अलग अलग बिठाओगे लड़का लड़की को तो रूढ़िवाद हो गया। सिर्फ लड़कों को फुटबॉल टूर्नामेंट में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करोगे, फिर रूढ़िवादी दिख रहा है। कह रहे हैं क्या कि सिर्फ लड़कियों को कक्षा का बोर्ड सजाने के लिए कहा जाता है, तो यहाँ भी फिर से दिख रहा है लड़के भी सजा सकते हैं, लड़कियाँ फुटबॉल खेलती हैं, तो ये तो हो गया नंबर फर्स्ट ही अपना सही जवाब है। ये सब रूढ़िवाद को दिखाता है पहले को छोड़कर। सामाजिक विज्ञान शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए आवश्यक होगा क्या? अतीत के सभी सांस्कृतिक प्रथाओं को बनाए रखना, साहित्यिक स्रोतों का समालोचनात्मक विश्लेषण करना चाहे वो कितनी भी पुरानी हो, सभी गैर शाब्दिक स्रोतों का निष्कासन करना, स्रोतों के ट्राई एंगुलेशन यानी कि त्रिकोणीय को प्रमुखता देना। बताइए क्या करोगे ठीक आप? देखिए स्रोतों के ट्राई एंगुलेशन यानी कि त्रिकोणीय को प्रमुखता देना ये सही होगा। कह रहा है सभी गैर शाब्दिक स्रोतों का निष्कासन करना, नहीं सभी गैर को क्यों करेंगे। साहित्यिक स्रोतों का समालोचनात्मक विश्लेषण करना चाहे वो कितने भी पुराने क्यों ना हो, बिल्कुल करोगे, यह भी सही है। डी और बी सही मिला। ए क्या कह रहा है अतीत के सभी सांस्कृतिक प्रथाओं को बनाए रखना, क्या ये संभव है समा अतीत के सभी सांस्कृतिक प्रथा को बनाकर रखना? नहीं ना। तो पहला और तीसरा गलत है, दूसरा और चौथा सही है, बी और डी सही है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कक्षा में सामाजिक न्याय के प्रति संवेदनशीलता को प्रोत्साहित किया जा सकता है, कैसे? पहला कह रहा है कक्षा में विचार विमर्श के दौरान समकालीन जन आंदोलन और पक्ष समर्थन की कहानियों के अंशों को शामिल करके सामाजिक न्याय के प्रति संवेदनशील को प्रोत्साहित करना है यहाँ पर। दूसरा कह रहा है भारतीय सामाजिक परिवेश के ऐतिहासिक संदर्भों को एक गैर बराबर शक्ति समीकरण के रूप में देखकर। तीसरा कह रहा है सामाजिक न्याय पर आधारित संवैधानिक प्रावधानों को कक्षा चर्चाओं में शामिल करके। या फिर चौथा कह रहा है कक्षा के दोषी बच्चों को तुरंत शारीरिक दंड दे करके। क्या कहा था बताइए क्या होगा? चलिए यहाँ पे आप एक बात को बताइए, बस एक चीज़ को समझिए, कक्षा के दोषी बच्चों को तुरंत शारीरिक दंड देना है क्या? नहीं ना, डी गलत हो जाएगा ना। तो आइए तो देखते हैं क्या इस तरह से ऑप्शन में है डी को हटाने वाला। डी यहाँ हटेगा, डी हटेगा, ए बी सी। चलिए सी पर डिस्कशन करें ज़रा।
क्या कह रहा है कि सामाजिक न्याय पर आधारित संवैधानिक प्रावधानों को कक्षा चर्चा में शामिल करना, कर सकते हैं ना। सामाजिक न्याय पर जो आधारित संवैधानिक प्रावधान है, सामाजिक न्याय के बारे में बात कर रहा है, कक्षा में चर्चा कर सकते हैं ना, तो हो गया, सही है। बी क्या कह रहा है कि भारतीय सामाजिक परिवेश के ऐतिहासिक संदर्भों को एक बराबर शक्ति के समीकरण के रूप में देख करके, हाँ देखोगे। कक्षा में विचार विमर्श के दौरान समकालीन जन आंदोलनों और पक्ष समर्थन की कहानियों के अंशों को शामिल करके, यह भी सही है। ऑप्शन नंबर फोर सही है। चलिए कह रहा है क्या, इत, पता है इसी वजह से ना रिजल्ट जो कम होता है ना उसका रीजन क्या है ना, बस ये सारे ऑप्शन, एक तो तीन चार स्टेटमेंट रहता है और उसमें से भी चुनना होता है गलत क्या है सही क्या है। कह रहा है कि इतिहास शिक्षण शास्त्र प्रयास करेगा कि, क्या प्रयास करेगा बताइए। इतिहास का निर्माण स्रोतों पर आधारित होता है, हाँ एकदम सही है। इतिहास सामाजिक प्रक्रियाओं में निरंतरता और बदलाव को खोजें, ठीक है। इतिहास व्याख्यानों के विविधों के संलग्न हो तथा प्रमुख समुदाय के विचार को अनुमोदित करें, या फिर कह रहे हैं कि इतिहास घटनाओं को एक काल विशेष के सामाजिक राजनीतिक संदर्भों में रख करके दिखता है। बताइए चारों में से क्या सही जवाब हो जाएगा बताइए। देखिए इतिहास व्याख्यान के विभेद से संलग्न हो तथा प्रमुख समुदाय के विचार को अनुमोदित करे। क्यों भाई, प्रमुख समुदाय के विचार को क्यों अनुमोदित करोगे? सी गलत है। इतिहास का निर्माण स्रोत पर होता है, सही है। इतिहास सामाजिक प्रक्रियाओं में निरंतरता और बदलाव को खोजें, यह भी सही है। इतिहास घटनाओं को एक काल विशेष के सामाजिक संदर्भ में संदर्भित करता है। सी को गलत करना है, सी यहाँ खत्म, यहाँ खत्म, यहाँ खत्म, आंसर अपना मिल गया। प्रदूषण रहित हवा का अधिकार भारत में किस मौलिक अधिकार के भाग के रूप में स्वीकारा गया है? यहाँ पे आपको टिक करना होगा जीवन के रूप में। ऑप्शन नंबर क्या होगा, फोर सही जवाब हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि भारत का वर्णन करने के लिए विविधता में एकता मुहावरे का निर्माण किसने किया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नॉर्मल जब आप जॉब की तैयारी करोगे तब भी यहाँ पे आता है कुछ इस तरह से, यूनिवर्सिटी डाइवर्सिटी यूनिवर्सिटी करके कुछ था एक। तो भारत का वर्णन करने के लिए विविधता में एकता मुहावरा अगर आपसे पूछे तो ये थे जवाहरलाल नेहरू कहे थे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ज़रूर याद रखिएगा। गांधी जी पर नहीं चला जा, जाना है। लोकसभा में कितने सदस्य मनोनीत होते होते हैं, ना कि मतदान द्वारा चुनकर। यहाँ पर ना ये एंग्लो इंडियन के लिए बात कर रहा था, दो जो आते थे चुन करके, ये आपको पता है। अभी फिलहाल ये आपको पता है ना कि नहीं होता है, तब आपको ऑप्शन नंबर सेकेंड बताना होता है।
2006 में नेपाल में सरकार का रूप राजतंत्र से बदलकर क्या हो गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लोकतंत्र हो गया था, ठीक है। डेट क्या था? 24 अप्रैल। और 24 अप्रैल को भारत में कौन सा दिवस मनाते हैं, याद करिए। ऑप्शन नंबर आपको फिलहाल यहाँ पर ए लोकतंत्र याद रखना है। कह रहा है क्या कि जन स्वास्थ्य के क्षेत्र में कोस्टारिका उपागम किसे कहा गया है? तो देखिए कोस्टारिका ना अमेरिका के पास का कहीं कि देश है, ठीक है, और ये ऐसा देश है जो सैन्य बल नहीं रखता है और जन स्वास्थ्य पर ज़्यादा खर्च करता है, काफ़ी ज़्यादा मतलब हेल्थ को लेकर के है। ये बहुत छोटा सा देश है और कोई भी सेना वगैरह वहाँ पे है नहीं, तो क्या करता है वो लोग कि हेल्थ पे ही ज़्यादा ध्यान रखते हैं और एक केस स्टडी के रूप में मतलब ज़बरदस्त तरीके से वो अपने आप को बना के रखे हैं। नंबर 77 करेक्ट वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में भारतीय उच्च न्यायालय ने विशाखा निर्देश की रचना महिलाओं को किस कहाँ पर के यौन उत्पीड़न से बचाने के लिए, तो महिलाओं को कहाँ पर, वैवाहिक संबंध से, सड़क पर, गाड़ी पर या कार्यस्थल पर, इन सब में से सबसे ज़्यादा महिलाओं का जो महिलाओं के साथ जो गलत व्यवहार होता है कहाँ होता है? व्यवहारिक संबंध में जरूरी नहीं है हर जगह हो, सड़क पर नहीं, गाड़ी में नहीं, कार्यस्थल पर ज़्यादा होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब। निम्नलिखित में से कौन भारत में एक राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं? ये तो आपको पता है कि राष्ट्रपति के द्वारा वो होता है, लेकिन किसके सिफारिश पर? यहाँ बेस्ट ऑप्शन क्या है? केंद्र सरकार, अटॉर्नी जनरल, विधानसभा के सदस्य, संसद के सदस्य। तो आपको पता है ना केंद्र सरकार हो जाएगा, उन्हीं के सिफारिश पर करते हैं राष्ट्रपति साहब। निम्नलिखित में से कौन ग्रामीण प्रशासनिक अधिकारी नहीं है? ये तो आप ऑप्शन देखने के साथ समझ जाओगे। भूमि रिकॉर्ड के अधिकारी ग्रामीण प्रशासनिक होते हैं, लेखपाल एकदम होते हैं, पटवारी होते हैं, नगर निगम वार्ड काउंसलर, ये ग्रामीण प्रशासनिक नहीं ना होगा, नगर निगम ग्राम पंचायत होता है गांव में, नगर निगम शहर का होता है और उनका ये काम वैसे होता नहीं है। भारतीय उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए डी के बासु निर्देश क्या है? तो ये आपको याद करना रख, रखना होता है, ठीक है, ठीक है। जो डी के बासु है ना, डी के बासु ये क्या है आप इसे याद करेंगे, ठीक है। देखिए गिरफ्तारी, नज़रबंदी और पूछताछ के दौरान पुलिस द्वारा पालन की जाने वाली प्रक्रियाओं से जुड़े निर्देश। आपको याद नहीं हो तो आप ऐसे याद रखिएगा, एक छोटा सा बात बता रहे हैं। डी के बासु है ना, बासु को आप बोस भी रख सकते हो ना, मन में सोच सकते हो ना, बोस साहब, सुभाष चंद्र बोस, गिरफ्तारी, नज़रबंदी, पूछताछ सब में हमारे वो एक्सपर्ट थे, है ना। अंग्रेजों को चकमा दे करके निकलने में आपको पता है कितना ज़बरदस्त रहे थे। तो यही हो जाएगा बासु साहब, डी के बासु यानी कि डी के बॉस आप याद रख सकते हो। गिरफ्तारी, नज़रबंदी और पूछताछ के दौरान सवाल हूबहू उठ के आएगा, टिक कर देना होता है। वन अधिकार कानून 2006 अपने शीर्षक में कौन सी श्रेणी के अधिकारों को स्वीकारता है?
वन कानून अधिकार 2006 आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ी जाति, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति है, जाति है, तो क्या टिक करोगे आप पता है? देखिए वन अधिकार कानून 2006 ना अपने शीर्षक में अनुसूचित जनजातियां, अनुसूचित जनजाति जो है इनके अधिकारों को स्वीकारता है। तीसरा सही जवाब है। नंबर 82 पर आइए, क्या कह रहा है कि द्वितीय स्रोत का एक उदाहरण है, क्या होगा इनमें सब में से? जन्म एवं मृत्यु मृत्यु के पंजीकरण कार्ड या फिर हमारे अतीत। क्लास सिक्स का जो चैप्टर वन है इसके लिए एनसीईआरटी की इतिहास की पाठ्य पुस्तक, भारत का संविधान या फिर जनगणना रिपोर्ट। तो देखिए द्वितीयक स्रोत में ना हमारे अतीत जो है ना यही आएगा क्लास सिक्स का, ठीक है, ये द्वितीयक स्रोत में आता है, इसे याद रखेंगे। नीचे दिए गए कथन पर विचार करिए, क्या सही क्या गलत है याद रखना है। परीक्षाएं तंत्र की सुविधा के लिए निर्मित कृत्रिम परिस्थितियां हैं, न कि व्यक्तिगत शिक्षार्थी के लिए। व्यक्तिगत शिक्षार्थी के लिए नहीं है, सही बात है। परीक्षाएं ना तंत्र एक सिस्टम की सुविधा के लिए बनाया गया है, ठीक है, व्यक्तिगत शिक्षार्थी के लिए ये नहीं बना हुआ है। सेकेंड कह रहा है स्मृति परीक्षण से दूर दक्षताओं के परीक्षण पर जोर के रूप में बदलाव सामाजिक विज्ञान की कक्षाओं में तनाव को कम करेगा। बिल्कुल सही है, स्मृति परीक्षण से दूर दक्षताओं के परीक्षण पर जोर के रूप में बदलाव सामाजिक विज्ञान की कक्षा में तनाव को कम करता है। ऑप्शन नंबर फोर सही जवाब हो जाएगा। कह रहा है कि सामाजिक विज्ञान के अध्यापक या फिर अध्यापिका का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए, क्या होना चाहिए? कह रहे हैं क्या कि सामाजिक विज्ञान के ना अध्यापक या अध्यापिका, तो देखते हैं शिक्षार्थियों को सामाजिक ऐतिहासिक तथ्य को याद करवाना नहीं, याद करवाना नहीं रहता है। समाज में यथास्थिति बनाए रखने तथा सरकार के सभी निर्णयों को स्वीकार करने, क्यों भाई सभी निर्णय को क्यों स्वीकार करेंगे, तो यह भी गलत है। शिक्षार्थियों में प्रतिस्पर्धा जागृत करने के लिए कंपटीशन नहीं भाई, यह भी नहीं करना होता है। नंबर फोर कह रहा है कि सभी तत्व जो समाज का निर्माण करते हैं उनके बीच के संबंधों का बोध कराना, बिल्कुल सही है। सभी तत्व जो समाज का निर्माण करेगा ना उनके बीच का रिलेशन को आप फील करवाओगे, बनाओगे, समझाओगे। नंबर 85 कह रहा है कि सामाजिक विज्ञान में आकलन का मुख्य उद्देश्य होता है क्या? शिक्षार्थियों के बीच सामाजिक विभेदों को दर्शाने के लिए नहीं, सामाजिक विभेद अलग अलग जो भिन्नताएं होता है उनको क्यों दर्शाओगे, मतलब वो गलत नहीं करना है। शिक्षार्थियों को प्रतिपुष्टि देना तथा मानक स्थापित करना जिसको पाने के लिए वो प्रयासरत हैं, बिल्कुल सही दिख रहा है। शिक्षार्थी को प्रतिपुष्टि मतलब हो गया कि आप फीडबैक दे रहे हो, थोड़ा सा उसे आप समझा रहे हो, उस तरह के सेंस में होता है। और मानक स्थापित करना जिनको पाने के लिए भी प्रयासरत हैं, वो जो बच्चे चाहते हैं वो करवाएंगे उनसे, उनको उसमें सक्सेस दिलाने का काम करना है, खुद का बात उन पर नहीं थोपना है। तीसरा कह रहे हैं पाठ्य पुस्तक ज्ञान को याद करने का क्षमता का परीक्षण नहीं, शिक्षार्थियों को वर्गीकृत करना नहीं, बच्चों पर लेबल नहीं लगाना है, अलग अलग नहीं करना है, तुम इस जात के हो, तुम गरीब हो, तुम अमीर हो, ये हो वो हो, इस तरह से नहीं करना होता है। सेकेंड सही हो जाएगा, ठीक है। आइए एट्टी सिक्स पर चलते हैं।
कह रहे सामाजिक विज्ञान की कक्षा में फिल्मों को एक प्रभावी शैक्षणिक उपकरण के रूप में उपयोग किया जा सकता है, क्योंकि, बताइए क्यों किया जा सकता है? आइए, अच्छा ऑप्शन देखिए कुछ इस तरह से दिया है, ज़्यादा से ज़्यादा सही जो भी है उसे टिक करना है, सही करके निकालना है। क्या कह रहा है? सामाजिक विज्ञान की कक्षा में फिल्मों को एक प्रभावी शैक्षणिक उपकरण के रूप में उपयोग किया जा सकता है क्योंकि फिल्में कक्षा के भीतर बाहरी दुनिया को ला सकती हैं। ला सकती है, हाँ, फिल्म कक्षा के भीतर बाहरी दुनिया का दिखाता है ना क्या रूप दुनिया में चल रहा है। फिल्में अनदेखे और अनसुने संदर्भों को खोजने की एक शक्ति से प्रेरित करता है। बिल्कुल, फिल्म जो हम लोग नहीं देखे हैं, नहीं सुने हैं, उनको भी खोजने की शक्ति देती है। फिल्म ऐसी कहानियों, संवादों और छवियों को सामने लाती है जो जीवन से हम, जो जीवन मतलब जो हमसे दूर हो चुका है हमारी ज़िंदगी से, यह भी सही है। नंबर फोर कह रहा है फिल्म एक वस्तुनिष्ठ माध्यम है जो छात्रों को एक ही तरीके से, लाइन पढ़िए, एक ही तरीके से अपने विचार प्रस्तुत करने के लिए प्रोत्साहित कर सकती है। नहीं, एक ही तरह से कहाँ से? डी गलत तो यह गलत, यह गलत, यह गलत। ऑप्शन नंबर थर्ड मिल गया, एटी सिक्स का तीसरा सही है। फिर से कुछ उसी तरह का ऑप्शन है। क्या कह रहा है? कह रहा है क्या कि निम्नलिखित कह रहे कि कक्षा में मानचित्र, मैप के बारे में कह रहा है, इसके प्रयोग के संदर्भ में कथन क्या है सही? मैप पे है। मानचित्र एक सामाजिक राजनीतिक निर्मित है, सामाजिक राजनीतिक है नहीं ना, समाज से राजनीति से क्या मतलब है मैप को? हाँ, राजनीति से मतलब है देश का अगर बात करेंगे एक दूसरे से संबंधित तो ठीक है, लेकिन सामाजिक नहीं ना होगा। चिरकाल से उत्तर को सदा सभी सामाजिक राजनीतिक संदर्भों में मानचित्र में ऊपर दर्शाया गया है। उत्तर नॉर्थ साइड को ऊपर दर्शाया गया है क्या चिरकाल में? हाँ, मतलब शुरू से सही है। दूसरा वाला, तीसरा कह रहा है मानचित्र एक त्रिआयामी साधन है जबकि हम एक दो आयामी दुनिया में रहते हैं। नहीं भाई, ये गलत है लाइन। शिक्षार्थियों में समय की अवधारणा को विकसित करने के लिए मानचित्र एक सहायक सामग्री है। शिक्षार्थी में समय की अवधारणा मैप दर्शाता है क्या? समय, टाइम टेबल नहीं ना, तो यह भी गलत है। बस एक सही था, बी, ऑप्शन फोर। कह रहे हैं क्या शिक्षार्थियों के जीवन से अधिगम को जोड़ने के प्रयास में सामाजिक विज्ञान के शिक्षक को चाहिए कि, इसका ऑप्शन कैसा दिया है पहले देख लेते हैं। अच्छा, इसका भी ऑप्शन कुछ उसी तरीके से दिया गया है, ठीक है। आइए देखते हैं क्या क्या सही होगा यहाँ पर। कह रहे हैं क्या कि शिक्षार्थियों के जीवन से अधिगम, अधिगम मतलब होता है सीखने का तरीका, सीखना, लर्न करना, ठीक है, समझना।
अधिगम को जोड़ने के प्रयास में सामाजिक विज्ञान के शिक्षक को चाहिए कि विषय वस्तु में विविध मतलब अलग अलग सांस्कृतिक दृष्टिकोण को इरादतन मतलब जानबूझकर और सुस्पष्ट शामिल करें। हाँ, अगर शिक्षार्थी के जीवन से अधिगम शिक्षा को आप जोड़ने का प्रयास कर रहे हो ना, और आप सामाजिक विज्ञान के टीचर हो, तो आपको ये जरूरी है करना। दूसरा, कक्षा में शिक्षार्थियों को उनके निजी एवं पारिवारिक संदर्भ से चिन्हित करना। क्या कक्षा में जो बच्चे हैं, कोई गरीब हैं, कोई अमीर हैं, कोई कुछ हैं, कोई अच्छाई कुछ खराबी है किसी में, क्या वो सबको आप निजी टीका टिप्पणी करोगे? नहीं ना, भी गलत हो जाएगा ना। शिक्षार्थियों को अपने उदाहरणों एवं अनुभवों को कक्षा में साझा करने के लिए मौका दें, बिल्कुल मौका देंगे। ए सी सही है, बी गलत है। देखिए अगर बी गलत है तो ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत। ऑप्शन नंबर देखिए मिल गया ना, चौथा सही जवाब है। हर सवाल में आपको मतलब मैक्सिमम में मिलेगा। अच्छा, वंशावली चार्ट लास्ट में हम लोग बात किए थे पिछले वाले क्लास में, वंशावली चार्ट का यूज करते हैं, क्यों करते हैं बताएं। कह रहे किसी साम्राज्य या वंश के वर्धन एवं विकास को चिन्हित करने के लिए वंशावली चार्ट। हाँ, वंश के आगे बढ़ने के लिए वंशावली होता है, सही है। हाँ, हाँ, एक सेकेंड, नहीं, किसी साम्राज्य या वंश के वर्धन एवं विकास को चित्रित करने के लिए नहीं। देखिए, अनुक्रम एवं प्रक्रियात्मक संबंधों को दर्शाने के लिए किया जाता है, एक कालक्रमिक रूपरेखा देने के लिए किया जाता है, शिक्षार्थियों में स्थान की अवधारणा देने के लिए किया जाता है वंशावली चार्ट का, ठीक है। और किसी साम्राज्य या वंश के वर्धन के लिए आपको पता होगा, लास्ट में पिछले बार बताए थे समय चार्ट, टाइम टेबल, टेबल लिखा जो आता था वो होता था वंशावली चार्ट में। ये तीनों होते हैं बी सी डी। तो ऑप्शन नंबर आइए देखते हैं 89 का ए सही जवाब हो जाएगा। नंबर 90 कह रहा है दृष्टिबाधित मतलब जो बच्चे देखने में सक्षम नहीं है, वैसे बच्चों के साथ कार्य करते समय एक सामाजिक विज्ञान शिक्षक को किस प्रकार से शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में अनुकूलन करना चाहिए, मतलब किस तरह से आप सिखाओगे। यथोचित विराम तथा पुनरावृत्ति के साथ स्पष्ट एवं उच्च आवाज़ में बोल करके, बिल्कुल जहाँ विराम, पूर्ण विराम वगैरह होता है, रुकना होता है, रिपीट करके आप क्लियर शब्द में अच्छी आवाज़ में बताओगे, सही है। अलग अलग प्रकार के आकर्षक दृश्यों वाले कार्यपत्रों का प्रयोग करके, जो बच्चे देख नहीं पा रहे हैं क्या उनको दृश्य वाला पिक्चर वाला कुछ ला के दिखाओगे? नहीं ना, भी गलत हो जाएगा ना।
फिर से आप देखिए, बी गलत, बी गलत, बी गलत, आंसर सामने है। मौखिक संकेतों द्वारा कल्पना करने के अवसरों को उत्पन्न करना एकदम सही है। मौखिक संकेत के द्वारा मुंह से बोल करके संकेत दोगे और अवसर मतलब अपॉर्चुनिटी वहाँ पर देना है बच्चों को। कक्षा में चर्चा के दौरान टैक्टाइल यानी स्पर्श करने वाली सामग्रियों को शामिल करने, कक्षा में चर्चा करने के दौरान टैक्टाइल यानी स्पर्श करने वाली सामग्री को यानी कि छू करके बच्चे जो फील कर पाएँ, तो बिल्कुल सही है ना। जो बच्चे देख नहीं पाते हैं वो छू करके महसूस करके समझेंगे बातों को। तो फ्रेंड्स यहाँ पे टोटल साठ सवाल होता है अपना समाप्त, जिसमें कि आपको पता है बीस सवाल था पैडागॉजी और चालीस सवाल था आपके सामाजिक विज्ञान, जिसमें कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी का रहता है। आपको फिर से लास्ट में कह दे रहे हैं, सीटेट में साठ में साठ लाना मुश्किल होता है, लेकिन पूरा यहाँ पे फोकस रहेगा कि आपके साठ में साठ नंबर आए। आपको बार बार कहते हैं, आप जब भी सवाल को देखिएगा ना, आपको कोशिश करना है हल्के माथे से देखने का, थोड़ा सा भी प्रेशर लीजिएगा, जो भी बात कह रहे हैं ना उसे यकीन मानिए, भरोसा करते हैं तो इस बात को समझिए। एक भी शब्द में अगर आप उलझते हैं, माइंड को लेते हैं कि पता नहीं कैसे क्या जाएगा एग्जाम, कैसे क्या सेट लगाएंगे, नहीं, हल्के माथे से सोचना बहुत बच्चा वाला बात रहता है, लेकिन शब्दों के जाल में लोग उलझ के रह जाते हैं। हाँ, अब डेटा वगैरह नहीं पता होगा तो फिर कैसे पता चलेगा जो फाहियान है वो किसके दरबार में आया था, ये अगर आपको नहीं पता होगा तो फिर दिक्कत है, वहाँ आपको याद रखना पड़ेगा। लेकिन जो पैडागॉजी होता है ना उसमें बस हल्का सा समझ आपको चाहिए होता है। बीस सवाल में पैडागॉजी में आप बीस में अठारह हंसते खेलते ला सकते हो, आपको अगर समझ अगर आप बढ़ा लेते हो अपना, तो प्रेशर नहीं लीजिएगा, सीटेट का अच्छा पेपर हो जाएगा आपका। कुछ कहना होगा कमेंट करिएगा। यहाँ पे आपको दो थंबनेल शो करेगा, आप इन दोनों में से जिस भी क्लास को नहीं देखे हैं देख लीजिए। एनसीईआरटी का क्लास सिक्स सेवन एट का जो सॉल्यूशन होना चाहिए एनसीईआरटी एससीईआरटी का दिया जा चुका है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लेटफॉर्म वाला बुक है उसका आप देख सकते हो। साथ ही साथ किरण का और भी काफ़ी सारा क्लास है वह भी आप देख सकते हो एनसीईआरटी बुक का। कुछ कहना होगा कमेंट करिएगा। अगर आपको क्लास पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब खुद से कर देंगे। लाइक शेयर सब्सक्राइब के लिए परेशान यहाँ पर नहीं किया जाता है, तो आप लोग अपना जिम्मेदारी समझ के कर दीजिएगा।